Zomato, इसके ऐप पर आप भले ही खाना ऑर्डर कर रहे हो या नहीं, लेकिन इसका स्टॉक अगर आप देखें तो इसकी चाल किसी स्वादिष्ट व्यंजन से कम नहीं है। जी हाँ, ये एक स्टॉक है जो आजकल खूब चर्चा में है। वैसे अगर आप ध्यान दें तो पिछले छह महीनों में स्टॉक करीब करीब 80 परसेंट तक के रिटर्न दे चुका है। यही नहीं, कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन डेढ़ लाख करोड़ के पार निकलता दिखाई दिया है और इसके पीछे ऑफ कोर्स कंपनी के बिजनेस ऑपरेशंस है, जहां पर लगातार बेहतरी ही देखने को मिल रही है। अगर हाल ही यानी कि थर्ड क्वार्टर के नंबर्स पर अगर आप गौर करेंगे तो कंपनी मुनाफा दिखा रही है। 138 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट डिलीवर किया। इसके सामने कंपनी का जो रेवेन्यू था वो भी 3,288 करोड़ के आसपास आता हुआ दिखाई दिया। इस रफ्तार में सबसे ज्यादा योगदान अगर किसी एक आर्म का है या फिर एक बिजनेस का है, वो खासकर है कंपनी का फूड डिलीवरी बिजनेस। ध्यान रहे कि कंपनी का फूड डिलीवरी बिजनेस पिछले साल से ही प्रॉफिटेबल हो चुका है और धीरे-धीरे करके इस बिजनेस में और स्केल देखने को मिला। थर्ड क्वार्टर की बात करें तो इसमें लगभग 30 परसेंट तक की सालाना ग्रोथ भी दर्ज हुई है। लेकिन कंपनी अब बियॉन्ड फूड डिलीवरी बिजनेस भी अपने ऑपरेशंस को और मजबूत कर रही है और वहां पर भी बेहतर डिलीवरी आ रही है। बियॉन्ड फूड डिलीवरी तो क्या कंपनी का क्विक कॉमर्स बिजनेस, जी हाँ आपने सही पकड़ा, blinkit जो कंपनी ने हाल ही में अक्वायर किया था, वो कारोबार भी अब रफ्तार दिखाने लगा है। रफ्तार इतनी कि कंपनी ने हाल ही यानी कि थर्ड क्वार्टर के नतीजे जो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, वहां पर क्विक कॉमर्स में रेवेन्यू जो है डबल होता हुआ दिखाई दिया। आंकड़ा लगभग 644 करोड़ के आसपास आया, यानी कि इस बिजनेस में ऊर्जा दिखने लगी है। और रफ्तार इतनी कि कंपनी के फाउंडर दीपिंदर गोयल ने खुद हाल ही में एक बयान दिया और ये कहा कि आने वाले समय में blinkit का कारोबार ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू के टर्म में zomato के फूड डिलीवरी कारोबार को पीछे छोड़ देगा, यानी कि यहाँ पर अपार संभावनाएं हैं ग्रोथ की। और blinkit की यही ग्रोथ सबसे ज्यादा दरअसल आजकल मार्केट में इस स्टॉक को चर्चा में रख रही
Now. It's growing three to four times faster. So I think it's a matter of some number of months before Blinkit becomes bigger than Zomato, and we'll be super proud when it actually happens.
है। वैल्यूएशंस अगर आप देखिए, goldman sachs जो एक दिग्गज निवेशक है, उसी ने हाल ही में क्विक कॉमर्स पर एक रिपोर्ट निकाली। इस रिपोर्ट में उन्होंने blinkit को 8 बिलियन डॉलर पर वैल्यू किया है। पिछले साल यानी कि मार्च 2023 में कंपनी यानी कि blinkit का वैल्यूएशन 2 बिलियन डॉलर था, यानी कि एक साल में 300 परसेंट से ज्यादा की ग्रोथ। अब ये ग्रोथ आ कहां से रही है, सवाल यही है। blinkit अपने ऑपरेशंस पर डबल डाउन कर रहा है, हर वो तरकीब अपना रहा है कि ज्यादा से ज्यादा कारोबार को स्केल करे। इसके लिए इन्होंने अपने डार्क स्टोर नेटवर्क को बढ़ाया है, बड़े पैमाने पर। यही नहीं, अपने कुछ प्रोडक्ट लाइंस में भी नयापन लेकर आ रहे हैं, कुछ एडेड आइटम्स लेकर आ रहे हैं और इस सब के बीच कंपनी के टेक रेट्स लगातार बढ़ रहे हैं। ये तीन चार चीज़ें हैं जो आजकल Zomato को फोकस में रख रही हैं और आजकल फूड डिलीवरी से ज़्यादा सब लोग चर्चा कर रहे हैं blinkit की।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।